दोस्तों आईपीएल के ऊपर आज के दिन कुल 10 बड़ी अपडेट निकल करके सामने आ रही है, जहां पे पहली अपडेट है Replacement Players को लेकर। इसके बाद Chennai Super Kings Finn Allen का आईपीएल में वापसी, आईपीएल का स्टार्टिंग डेट और भी कई सारी बड़ी अपडेट आईपीएल के ऊपर निकलकर सामने आ रही है। तो आज किस वीडियो में हम आपको इन सभी खबरों के बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन देंगे, तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
तो
फ्रेंड्स सबसे पहले हम आपको बता दें कि अगर आप आईपीएल और क्रिकेट से रिलेटेड कोई भी न्यूज सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पे फॉलो करें। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वहां पे आप लोगों को आईपीएल और क्रिकेट से रिलेटेड कोई भी न्यूज सबसे पहले देखने को मिलेगा। तो फटाफट से हमें टेलीग्राम पे फॉलो कर ले। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और वन बाय वन आईपीएल से रिलेटेड सभी न्यूज दे देते हैं। तो इस लिस्ट की पहली बड़ी अपडेट है आईपीएल को लेकर। तो आईपीएल का नया टाइटल स्पॉन्सर आ चुका है, जहां पे टाटा आईपीएल के साथ बना रहेगा और IPL 2028 तक टाटा ही आईपीएल का टाइटल स्पॉन्सर बनेगा, यानी कि आप लोगों को टाटा आईपीएल ही देखने को मिलेगा। इसके बाद इस लिस्ट की दूसरी बड़ी अपडेट है पंजाब किंग्स की टीम की तरफ से। तो पंजाब किंग्स की टीम के रिटेंशन के ऊपर आकाश चोपड़ा ने बड़ा बयान दिया और आकाश चोपड़ा ने बताया कि जब पंजाब की टीम ने सैम करन को रिटेन किया था तो वो उससे काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज हो गए थे, क्योंकि आकाश चोपड़ा का मानना है कि सैम करन साढ़े अट्ठारह करोड़ रुपया देने लायक प्लेयर नहीं है। इसके बाद इस लिस्ट की तीसरी बड़ी अपडेट है दिल्ली कैपिटल्स की टीम की तरफ से। तो दिल्ली कैपिटल्स के कप्तान ऋषभ पंत दिल्ली कैपिटल्स को रिज्वाइन करेंगे, जहां पे दिल्ली कैपिटल्स के प्रैक्टिस कैंप जब स्टार्ट होगा तो जल्द ही ऋषभ पंत उस प्रैक्टिस कैंप को ज्वाइन करते हुए नजर आएंगे और IPL 2024 तक बुरी तरीके से फिट होकर के डीसी की कप्तानी करते हुए नजर आने वाले हैं। इसके बाद इस लिस्ट की चौथी बड़ी अपडेट है पंजाब किंग्स की टीम की तरफ से एक बार फिर से। तो पंजाब किंग्स की टीम अपना प्रैक्टिस कैंप स्टार्ट कर चुकी है, जहां पे डोमेस्टिक प्लेयर्स के साथ पंजाब किंग्स की टीम का प्रैक्टिस कैंप स्टार्ट हो चुका है, यानी कि आईपीएल के लिए पीबीकेएस ने अपना प्रिपरेशन स्टार्ट कर दिया। इसके बाद इस लिस्ट की पांचवी बड़ी अपडेट है IPL 2024 के लिए राजस्थान रॉयल्स के सबसे बेस्ट प्लेइंग 11 को लेकर। तो राजस्थान का नया प्लेइंग 11 इस प्रकार से देखने को मिलेगा, जहां पे टॉप ऑर्डर में ओपन करेंगे जॉस बटलर के साथ यशस्वी जायसवाल और तीसरे नंबर पे कप्तान संजू सैमसन। इसके बाद मिडिल ऑर्डर में चौथे नंबर पे नए प्लेयर रोवमैन पॉवेल, पांचवें नंबर पे सिमरन हेटमायर, छठवें नंबर पे रियान पराग और सातवें नंबर पे रविचंद्रन अश्विन और लोअर ऑर्डर में आठवें नंबर पे ट्रेंट बोल्ट, नौवें नंबर पे प्रसिद्ध कृष्णा, दसवें नंबर पे यजुवेंद्र चहल और ग्यारहवें नंबर पे आवेश खान जो कि ट्रेड के थ्रू आए थे। तो राजस्थान रॉयल्स का प्लेइंग 11 कुछ इसी प्रकार से देखने को मिलेगा। आप अगली वीडियो में कौन सी टीम का प्लेइंग 11 देखना चाहेंगे उस टीम का नाम कमेंट में बताएं। जिस टीम के ऊपर सबसे अधिक से अधिक कमेंट आएगा उस टीम का प्लेइंग 11 अगली वीडियो में बता देंगे। इसके बाद इस लिस्ट की छठवीं बड़ी अपडेट है IPL 2024 के Replacement Players को लेकर। तो हो सकता है कि Faf du Plessis T twenty world cup के चलते आरसीबी टीम के लिए कुछ मैचों को मिस करे, तो ऐसे में आरसीबी की टीम इनके रिप्लेसमेंट के तौर पे अपने पुराने प्लेयर Finn Allen को वापस से अपने स्क्वाड में शामिल कर सकती है, क्योंकि Finn Allen का पाकिस्तान के खिलाफ टी ट्वेंटी में काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन था। तो इस वजह से Finn Allen को एज ए रिप्लेसमेंट आरसीबी अपने स्क्वाड में शामिल करेगी। और पहले भी Finn Allen RCB टीम का पार्ट रह चुके हैं, हालांकि Finn Allen को आरसीबी ने रिलीज कर दिया था। और इसके साथ ही अगर सूर्य कुमार यादव फिट नहीं हो पाएंगे तो मुंबई की टीम प्लेइंग 11 में नेहाल वधेरा को उनके स्थान पर रखेगी। और इसके साथ ही सीएसके के मुकेश चौधरी आईपीएल के आधे सफर से बाहर हो चुके हैं, यानी कि लगभग वो आईपीएल में शुरुआत के लगभग सात आठ मैचों से बाहर रहेंगे। तो ऐसे में मुकेश चौधरी के रिप्लेसमेंट के तौर पे चेन्नई की टीम पहले से ही शार्दुल ठाकुर को खरीद चुकी है। इसके बाद इस लिस्ट की सातवीं बड़ी अपडेट है एक बार फिर से चेन्नई सुपर किंग्स की टीम की तरफ से। तो सीएसके के नए प्लेयर डेरियल मिचेल ने काफ़ी कमाल का प्रदर्शन किया है पाकिस्तान के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में, जहां पे उन्होंने दो मैचों में काफ़ी बढ़िया स्ट्राइक रेट से लगभग 190 से ऊपर के स्ट्राइक रेट से बैटिंग किया। तो डेरियल मिचेल के शानदार प्रदर्शन के चलते हो सकता है कि चेन्नई सुपर किंग्स की टीम शुरुआत के मैचों में ही उनको प्लेइंग 11 में मौका दे दे। इसके बाद इस लिस्ट की आठवीं बड़ी अपडेट है विराट कोहली को लेकर। तो यहाँ पे बीसीसीआई ने विराट कोहली को अलाउ कर दिया है 22 जनवरी को राम मंदिर में जो प्राण प्रतिष्ठा होगा उसमें यहाँ पे पार्टिसिपेट करने के लिए, जहाँ पे इनको इनविटेशन मिला था और साथ में अनुष्का शर्मा को भी इनविटेशन मिला था। और क्रिकेटर में रोहित शर्मा, सचिन तेंदुलकर, महेंद्र सिंह धोनी, हरमनप्रीत कौर, रविचंद्रन अश्विन, इन सभी प्लेयर्स को न्योता मिला है राम मंदिर के यहाँ पे प्राण प्रतिष्ठा में। तो यहाँ पे ये सभी प्लेयर्स वहाँ पे पार्टिसिपेट करते हुए नजर आएंगे, क्योंकि सभी प्लेयर्स को बीसीसीआई ने अलाउ कर दिया है। इसके बाद इस लिस्ट की नवी बड़ी अपडेट है डेट को लेकर। तो आईपीएल का डेट आ चुका है, जहां पे 22 या फिर 23 मार्च से IPL 2024 स्टार्ट होगा, यानी कि इन दोनों में से किसी एक तारीख को आईपीएल का पहला मैच चेन्नई बेंगलोर के बीच खेला जाएगा। वहीं इस लिस्ट की दसवीं अंतिम अपडेट है इंडिया इंग्लैंड के टेस्ट सीरीज को लेकर। तो टीम इंडिया ने टेस्ट सीरीज के लिए प्रिपरेशन आज से ही स्टार्ट कर दिया है, जहां पे टीम इंडिया का प्रैक्टिस कैंप लग चुका है और जनवरी में भारत की टीम पहला टेस्ट मैच खेलेगी और इस सीरीज में टोटल पांच टेस्ट मैच खेले जाएंगे। तो यह था आईपीएल और क्रिकेट से रिलेटेड आज के दिन कुल दस बड़ी अपडेट। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।